स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों आज हम axis की एक ऐसी फाइव स्टार scheme लेकर आए हैं जिसके अंदर आप हर महीने नौ हज़ार आठ सौ पचास रुपये की इनकम शुरू कर सकते हैं। और दूसरा, यहाँ पर आप जो पैसे निवेश करेंगे वो पैसे भी बढ़कर करीब नौ करोड़ सतहत्तर लाख छः हज़ार सात सौ उनसठ रुपये हो जाएंगे। दोस्तों Mutual Funds scheme के अंदर अगर आप SWP plan में निवेश करते हैं तो यहाँ से आप अपने लिए हर महीने की इनकम शुरू कर सकते हैं। और दूसरा बेनिफिट ये कि यहाँ पर आप जो पैसे निवेश करते हैं लमसम, जिस पर आपको हर महीने इनकम होती है, वो पैसा भी लॉन्ग टाइम में काफ़ी तेज़ी से बढ़कर कई करोड़ रुपए तक हो जाता है। जबकि अगर आप हर महीने इनकम शुरू करने के लिए post office की mis scheme को चुनते हैं तो वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा आपको हर महीने साढ़े चार लाख रुपए का निवेश करके पच्चीस सौ रुपये तक की इनकम हो सकती है। और मैच्योरिटी के बाद आपका कोई भी पैसा बढ़कर वापस नहीं मिलता है। जो पैसे आप निवेश करेंगे वो पैसे ही आपको वापस मिल जाते हैं। जबकि दोस्तों Mutual Funds scheme के अंदर आपको दो बेनिफिट एक साथ मिल जाते हैं। यहाँ पर आप हर महीने एक इनकम भी शुरू कर सकते हैं और अपने पैसे को भी बढ़ा सकते हैं। आज हम इस वीडियो में axis के इस फंड का पूरा रिव्यू करेंगे और कैलकुलेशन के साथ समझेंगे यहाँ पर नौ हज़ार आठ सौ पचास रुपये हर महीने इनकम शुरू करने के लिए आपको कितना पैसा निवेश करना है और जो पैसा आप निवेश करेंगे वो बढ़कर कैसे साढ़े नौ करोड़ रुपए तक हो सकता है। उससे पहले हमारी इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। दोस्तों जो फंड हम लेकर आए हैं, अगर हम उसके रिटर्न की बात करें पिछले छः महीने की, तो इस फंड ने रिटर्न काफ़ी शानदार दिया है 11.84% का। जबकि अगर हम एक साल की बात करें तो फंड का रिटर्न 1.22%, पिछले तीन साल की बात करें तो इस फंड ने 22.17% और दोस्तों अगर पाँच साल की बात की जाए तो फंड का रिटर्न 18.57% है। जबकि अगर हम ऑल टाइम के एनुअल रिटर्न की बात करें तो फंड का रिटर्न काफ़ी शानदार 24.03% है। दोस्तों ये Mutual Funds की स्मॉल कैप कैटेगरी की scheme है और नाम है Axis small cap fund direct plan growth. यानी कि यहाँ पर जो भी पैसा निवेश किया गया है वो स्टॉक मार्केट के अंदर जो स्मॉल कैप कैटेगरी के स्टॉक्स हैं उनके अंदर पैसा निवेश किया गया है। दोस्तों अगर आप स्टॉक मार्केट के अंदर निवेश करते हैं तो आपको पता होगा कि स्मॉल कैप कैटेगरी के जो स्टॉक्स होते हैं उनके अंदर आपको प्रॉफिट काफ़ी शानदार मिलता है और यहाँ पर इस Mutual Funds का पैसा भी स्मॉल कैप कैटेगरी के स्टॉकों में ही निवेश किया गया है। अगर हम बात करें यहाँ पर कैसे आपको निवेश करना है और कैसे इनकम शुरू करनी है, तो इसके लिए आपको ऑप्शन मिलता है SWP plan, यानी कि सिस्टमेटिक विड्रॉवल प्लान। इसके अंदर होता यह है कि यहाँ पर आप एक बार पैसे निवेश करते हैं और इसमें जो भी रिटर्न होता है उसके हिसाब से ही आप एक पे आउट चूज़ करते हैं। इतना ही पैसा आपके बैंक खाते में हर महीने के आधार पर आता रहता है और जो बाकी का पैसा होता है वो आपके यहाँ पर लमसम अमाउंट में ऐड हो जाता है। इससे होता यह है कि यहाँ पर हर महीने आप एक फिक्स्ड आमदनी भी शुरू कर सकते हैं और अपने पैसे को भी बढ़ा सकते हैं। दोस्तों अगर हम रेटिंग की बात करें तो scheme की रेटिंग शानदार फाइव है। फंड साइज़ की बात करें तो लोगों ने ग्यारह हज़ार तीन सौ नब्बे करोड़ रुपए इस Mutual Funds scheme के अंदर निवेश किए हुए हैं। अगर एनएवी की बात करें यानी नेट एसेट वैल्यू की, तो यह है सेवेंटी वन रुपीज़ फिफ्टी टू पैसे का। दोस्तों Mutual Funds के अंदर एनएवी का प्राइस एक यूनिट प्राइस होता है। जो भी पैसे आप लमसम निवेश करेंगे और जो भी एनएवी का प्राइस होगा इसके हिसाब से ही आपको यूनिट लॉट की जाती हैं और इसी पर आप प्रॉफिट या लॉस ट्रैक कर सकते हैं डेली बेसिस पर। अगर आपके पास ज़्यादा पैसे नहीं हैं तो अगर आप हर महीने एसआईपी के थ्रू निवेश करना चाहते हैं थोड़े थोड़े पैसे, तो सौ रुपये से भी निवेश स्टार्ट कर सकते हैं इस फंड के अंदर। दोस्तों अगर बात की जाए यहाँ पर होल्डिंग एनालिस्ट की, तो 81% पैसा इक्विटी के अंदर यूज़ किया गया है और डेट फंड के अंदर भी करीब 19% पैसा यूज़ किया गया है टोटल फंड साइज़ का। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर इक्विटी सेक्टर लोकेशन की, तो कंस्ट्रक्शन के अंदर सबसे ज़्यादा 20% पैसा यूज़ किया गया है, केमिकल सेक्टर के अंदर 17%, अदर सेक्टर के जो शेयर्स हैं वहाँ पर 16.9%, हेल्थ केयर सेक्टर में 12.9%, फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर 10%, टेक्नोलॉजी में 10%, मेटल एंड माइनिंग में 5.7% और कंज्यूमर सेक्टर के अंदर भी 5.5% यूज़ किया गया है पैसा टोटल फंड साइज़ का। दोस्तों अगर हम बीटा की बात करें जो कि एक रिस्क को रिप्रेजेंट करने वाला रेशियो होता है, ये भी इसका कम है 0.76 का। दोस्तों अगर बीटा एक से कम होता है तो फंड के अंदर रिस्क कम माना जाता है। अगर हम दोस्तों टॉप होल्डिंग की बात करें तो यहाँ पर टोटल 72 स्टॉकों में पैसा निवेश किया गया है इस Mutual Funds का। टॉप होल्डिंग में Narayana, fine organic, JK Lakshmi cement, Galaxy, CCL product, Krishna, bread enterprises, इस तरह के टोटल स्टॉक्स हैं जहां पर पैसा निवेश किया गया है। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर इस Mutual Funds scheme के खर्चे की यानी एक्सपेंस रेशियो की, तो ये भी कम है 0.51% का। स्मॉल कैप कैटेगरी के अंदर जो Mutual Funds के अंदर एक्सपेंस रेशियो है वो सबसे कम axis mutual fund के अंदर नजर आता है। एग्जिट लोड की बात करें तो 1% है। अगर आप पैसे निकालते हैं 12 महीने से पहले तब टैक्स की बात करें दोस्तों 15% तक टैक्स आपको देना होता है अगर आप एक साल से पहले पैसा निकालते हैं तब। लेकिन अगर आप एक साल के बाद पैसा निकालते हैं एलटीसीजी टैक्स होता है 10% अगर आपका प्रॉफिट 1 लाख रुपए से ज़्यादा है एक फाइनेंशियल ईयर में तब। दोस्तों अगर बात की जाए यहाँ पर फंड मैनेजमेंट टीम की, तो अनुपम 2016 से और हितेश दास 2020 से इस फंड को मैनेज कर रहे हैं। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर axis mutual fund house की, तो रैंक इंडिया में 7 नंबर पर है। कंपनी के पास ईयूएम एसेट अंडर मैनेजमेंट की बात करें तो लोगों ने 2,61,160 करोड़ रुपए निवेश किए हुए हैं अलग अलग स्कीमों के अंदर axis mutual fund house के साथ, और फंड हाउस स्टार्ट हुआ था 2009 में। दोस्तों इस scheme के अंदर SWP plan में अगर आप एक बार 12 लाख रुपए का निवेश करते हैं और फंड का रिटर्न आपको मिलता है एनुअली 19% का। अगर आप अपने लिए हर महीने इनकम शुरू करते हैं 9,850 रुपये की और 5 साल तक इस प्लान के अंदर पैसे को निवेश करते हैं तो टोटल आपको 9,850 रुपये के हिसाब से टोटल विड्रॉवल मिल जाएगा 5 साल के अंदर 5,91,000 रुपये का, और आपके 12 लाख रुपये भी बढ़कर करीब 19,28,419 रुपये हो जाएंगे।
इसी तरह दोस्तों अगर आप 10 साल तक लगातार इस पैसे को निवेश करके रखते हैं इस प्लान के अंदर तो नौ हज़ार आठ सौ पचास रुपये हर महीने इनकम के हिसाब से टोटल आपको ग्यारह लाख बयासी हज़ार रुपये का विड्रॉवल मिल जाएगा और आपके बारह लाख रुपये बढ़कर दस साल में हो जाएंगे छत्तीस लाख छियासठ हज़ार छः सौ तिरासी रुपये। अगर आप दोस्तों पंद्रह साल तक इस प्लान के अंदर इस पैसे को निवेश करते हैं तो नौ हज़ार आठ सौ पचास रुपये के हिसाब से टोटल विड्रॉवल आपको मिल जाएगा सत्रह लाख तिहत्तर हज़ार रुपये का और आपके बारह लाख रुपये बढ़कर पंद्रह साल में हो जाएंगे अठहत्तर लाख चौदह हज़ार सात सौ छियानवे रुपये। जबकि दोस्तों इसी तरह अगर आप इस पैसे को और पाँच साल यानी बीस साल तक निवेश करके रखते हैं तो नौ हज़ार आठ सौ पचास रुपये हर महीने जो आपको आमदनी हो रही है उसके हिसाब से टोटल विड्रॉवल आपको मिलेगा तेईस लाख चौंसठ हज़ार रुपये का और आपके बारह लाख रुपये बढ़कर बीस साल में हो जाएंगे एक करोड़ सतहत्तर लाख तेरह हज़ार छः सौ इकसठ रुपये। अगर आप दोस्तों इस पैसे को इस फंड के अंदर पच्चीस साल तक निवेश करके रखते हैं तो नौ हज़ार आठ सौ पचास रुपये हर महीने इनकम के हिसाब से टोटल आपको उनतीस लाख पचपन हज़ार रुपये का विड्रॉवल मिल जाएगा और आपके बारह लाख रुपये बढ़कर चार करोड़ तेरह लाख पैंतीस हज़ार आठ सौ तिरपन रुपये हो जाएंगे। जबकि दोस्तों अगर आप यहाँ पर और पाँच साल यानी कि करीब तीस साल तक इस SWP plan में अपने बारह लाख रुपए को निवेश करके रखते हैं तो नौ हज़ार आठ सौ पचास रुपये इनकम के हिसाब से आपको टोटल पैंतीस लाख छियालीस हज़ार रुपये का विड्रॉवल मिल जाएगा और आपके बारह लाख रुपये भी बढ़कर नौ करोड़ सतहत्तर लाख छः हज़ार सात सौ उनसठ रुपये हो जाएंगे। तो दोस्तों ये फंड उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा जो एक बार अपने पैसे को निवेश करके उस पर हर महीने एक इनकम शुरू करना चाहते हैं और लॉन्ग टाइम के लिए एक बड़ा फंड बनाना चाहते हैं। आपको डीमैट अकाउंट की ज़रूरत होती है। अगर आपके पास पहले से कोई डीमैट अकाउंट है तो उससे भी आप Mutual Funds स्कीमों के अंदर निवेश कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो हमने नीचे लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में अप स्टॉक का, उस पर भी आप क्लिक करके अपना डीमैट अकाउंट ओपन करा के इस Mutual Funds scheme के अंदर निवेश स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।